लास्ट की जो क्लास थी, जो ये क्लास हुई है अपनी लास्ट टू लास्ट वीक, मतलब जो लास्ट वीक सैटरडे और संडे था उस दिन क्लास नहीं हुई थी अपनी। अभी तक सिर्फ एक क्लास हम लोगों ने कंप्लीट की है। अभी जस्ट क्या है कि एक स्टेप और आगे की तरफ हम लोग बढ़ेंगे, तभी ठीक नहीं है, लग नहीं रहा था इतना लंबा ही खींचेगा। जो सेशन लास्ट सैटरडे संडे के थे वो भी कैंसिल करने पड़ गए। हमने सोचा था इस वीक थोड़ा सा बेटर फील हो जाएगा, लेकिन नहीं हो रहा वो। अभी हमें लग रहा है टाइम लेगा। लास्ट वीक में कुछ होमवर्क हमने आपको करने के लिए दिया था, क्या काम करना है, किस तरह से लेवल्स मार्क करनी है, एक छोटी सी चीज़ हमने बताई थी आपको without any type of tools. एक बार हम उसको और रिपीट करेंगे, रिवाइज करेंगे। दो रीज़न है उसके लिए। पहली चीज़ तो थोड़ा सा रिवीजन हो जाएगा आपका, दूसरा जो नहीं उस दिन क्लास में थे तो उनके लिए भी हो जाएगा पूरी तरह से, तो उसको थोड़ा सा सुनिएगा। देखिए हमने जो बताया था बेसिकली मार्केट में क्या चीज़ हम फाइंड करना चाहते हैं, क्या ढूंढना चाह रहे हैं, लेवल्स निकालना हो गया, आपको इंडिकेटर्स हो गया, किसी भी तरह कोई प्राइस एक्शन हो गया, किसी भी टूल के थ्रू अगर हमें कोई लेवल निकालना है तो एक्चुअली हमें क्या निकालना होता है, उन लेवल्स का हमें करना क्या है, है ना। अब इसके कई सारे मेथड्स होते हैं, तरीके भी होते हैं लेवल फाइंड आउट करने के। आंख बंद करके जस्ट बिल्कुल सिंपल वे में आपको एक लाइन ड्रॉ कर देनी होती है इस तरह से, सिर्फ ये एक लाइन ड्रॉ करनी है। अच्छा, इस लाइन का मतलब क्या होता है, मतलब ये जो रेंज हम लोग ड्रॉ करेंगे इसका क्या मतलब है। सिंपल वे में हमें चाहिए कि एक ऐसा लेवल जिसको कि प्राइस रिस्पेक्ट करे, इस तरह से, इस तरह से रिस्पेक्टेड एरिया हो। दो तरह, दो तरीके होते हैं, एक तो होगा आपका हॉरिजॉन्टल इस तरह से, और दूसरा होता है वर्टिकल इस तरह की रेंजेस। वर्टिकल में थोड़ा सा कॉम्प्लिकेशन हमें नजर आता है कि प्राइस इस तरह की रेंज में ब्रेकआउट जब मारेगा तब हम ट्रेड करते हैं इस वाली जगह से। ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेट हो जाता है। लेकिन जब हम बात करते हैं हॉरिजॉन्टल्स की, तो हॉरिजॉन्टल्स में चीज़ें थोड़ा सा आसान रहती हैं, पकड़ में आ जाता है। मतलब चार्ट्स आप देख रहे होते हैं, चार्ट ओपन करते हो वो तुरंत प-, प-, पकड़ में आ जाता है, वो समझ में आ जाता है कि क्या कैसे बन रहा है हॉरिजॉन्टल्स में। अब ये लाइन क्या क्या काम करती है, इसका क्या रोल प्ले होगा, और इस एक सिंगल हॉरिजॉन्टल लाइंस को किस तरह से हम अपनी ट्रेड में यूज कर सकते हैं, कैसे यूजफुल होती है। तो देखिए कुछ एक चीज़ें हैं, जैसे आपका first horizontal line as a support and resistance level, ठीक है, एज अ सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल ये काम में आ जाएगी। दूसरा, एक हमें सपोर्ट मिल जाएगा कि जैसे हम लोग ट्रेड अगर हम एग्जीक्यूट करने जा रहे हैं ना, तो एक एक तरह से क्या बोल सकते हैं कि सपोर्ट मिल जाएगा। सपोर्ट का मतलब वो रेजिस्टेंस और सपोर्ट वाला सपोर्ट नहीं, सपोर्ट का मतलब एक फ्रीक्वेंसी मिल जाएगी कि अगर हम लोगों को काम करना है तो इस तरह के लेवल आइडेंटिफाई करना होगा सेकेंड पॉइंट में। तो एज अ सपोर्ट ये बहुत अच्छा काम करेगा। फाइंड क्या करना है, है ना। अब दूसरा हम देख पा रहे हैं कि प्लेस ऑफ एक्शन क्या होगा मेरा, place of action. Place of action का मतलब कि चार्ट तो चल रहा है, ये इस तरह से अप डाउन अप डाउन का मूव इस तरह से दिखा रहा है। अब हमें काम अगर करना है तो हम कहाँ से करेंगे? आंख बंद करके बस कहीं से भी चालू हो गए। डिफाइन करना पड़ेगा कि अगर हमें कोई एक्शन लेना है तो हम कहाँ से लेंगे, ये वाला एरिया होगा या ये वाले कुछ सपोर्ट पॉइंट्स होंगे हमारे, या फिर ये वाले कुछ सपोर्ट पॉइंट्स होंगे मेरे। एक्चुअली क्या करना है, ये जो हॉरिजॉन्टल लाइंस होती है ना, बाकी देखिए ये तो दूसरी चीज़ हो गई कि आपको इस वाले लेवल या रेंज तक पहुंचना है, ये आपको फिल्टर आउट कर देती है किन लेवल्स पर काम नहीं करना। तो ये कुछ जो लेवल्स बन रहे हैं ना, इन्हें ये फिल्टर आउट कर देगी कि यहाँ पर काम मत करना, वेट कर लो कि प्राइस जब हमारा घूम फिर के मेरे लेवल पर आ जाएगा तब हम यहाँ से काम करते हैं, इस वाली जगह से, यहाँ से। कुछ होते हैं टाइम फ्रेम्स, टाइम फ्रेम्स के अकॉर्डिंग लाइक हम लोग मंथली को भी देख लेते हैं, ये आगे चल के धीरे धीरे हम बताएंगे आपको, मंथली को भी देख लेते हैं। दूसरा टेक्निकल एक टूल होता है, उस टूल को भी हम आज के दिन बताएंगे कि वो सिंगल टूल कौन सा है। इसके पहले एक दो एग्जांपल ले लेते हैं, जैसे हॉरिजॉन्टल लाइन से हमें ड्रॉ करनी है। देखिए थोड़ी देर के लिए स्क्रीन ब्लाइंड हो जाएगी आपकी। ओके, अब देखिए कि किस तरह से यहाँ पर आपके लेवल्स निकल के आ रहे हैं। अभी जो सिंगल लाइन में ड्रॉ करके आपको दिखाई है कि कैसे उस सिंगल लाइन पर प्राइस आपका सपोर्ट ले रहा है, सपोर्ट का एरिया बन रहा है ये वाला, और यहाँ से प्राइस अगेन जंप कर गया अपसाइड की तरफ और फिर से नीचे की तरफ गिरा यहाँ पर, और सेम लाइन से ही प्राइस ने यहाँ पर सपोर्ट लिया, यहाँ से सीधे अपसाइड की तरफ चला गया। एशियन पेंट है, जिस दिन हो सकता है मंडे को ही प्राइस जैसे ही इस रेंज के नीचे निकलेगा ना, आपको सेल करने का बहुत अच्छा मौका मिलेगा एशियन पेंट के अंदर।
और अगर 3037.40 पर प्राइस आकर के आपको बाइंग के मौके देता है अपसाइड की तरफ जाने के, तो यहीं से आप बाइंग करोगे इसके अंदर। उस दिन की हम मार्केट कंडीशंस को देखेंगे, एनालिसिस करेंगे स्टॉक की, एशियन पेंट की, तब हम करेंगे। अभी से हमें मालूम है कि प्राइस ने अगर 3033.45 इस वाले लेवल को नीचे की तरफ अगर ब्रेकआउट मार दिया तो मूव देखने को मिलेगा आपको। अब देखिए ये जो चीज़ हम आपको बोल रहे हैं कि इसके नीचे मूव देखने को मिलेगा या अगर हमें बाइंग करनी है तो इस लेवल से करनी, ये हमें कैसे पता चल रहा है? अभी जस्ट इमेजिन कि हमारे पास कोई लेवल नहीं, लीजिए एक सिंगल चार्ट है। अब अगर हम आपसे कहें कि आप प्राइस को रीड करिए, आप कैसे रीड करोगे? तो कुछ भी ज़बरदस्ती की रीडिंग्स होंगी कि प्राइस हमारा यहाँ से ऊपर चला गया, ये हो गया, अब ये हायर हाइज लगा रहा है, अब ये इसने अपना एक ट्रेंड लाइन बना दी, प्राइस ने नीचे क्लोजिंग की, फिर प्राइस हमारा नीचे की तरफ गिर गया, है ना। इस तरह से हम लोग क्या करते हैं ना, अपनी मैथमेटिक्स लगाने लगते हैं। इन सारी चीज़ों को हटा करके, रिमूव करके बहुत सिंपल वे में अगर हम लोग देखें तो ये मेरा एक सपोर्ट एरिया बन रहा है। हमें इस तरह के सपोर्ट्स चाहिए। हमने होमवर्क भी आप लोगों को करने के लिए दिया था कि 2020 में अपने जितने भी चार्ट्स हैं वो सभी share कर दीजिए। फर्स्ट वीक में तो share किया, बट लास्ट वीक हमें किसी ने चार्ट share नहीं किए। वो हमारी भी अपनी मिस्टेक है कि क्लासेज ही नहीं हो पाई थी, लेकिन जो होमवर्क था वो सभी लोगों ने कंप्लीट किया था। अब जो लोग आज इस कॉन्सेप्ट को देख रहे हैं, सिंपल वे में एक काम करिएगा, कुछ नहीं करना है, नेकेडली कोई भी चार्ट आप ओपन कर लो। जैसे आईसीआईसीआई बैंक है, ये इसका सपोर्ट एरिया है, आपके आईसीआईसीआई का ये वाला सपोर्ट एरिया है, ठीक है। अब देखिए प्राइस कितनी अच्छी तरह से यहाँ पर रेजिस्टेंस ले रहा है, है ना। यहाँ से सीधे नीचे की तरफ गिर गया, अगेन यहाँ से नीचे की तरफ गिरा, और फिर से प्राइस देखिए जिस रेंज से, मतलब रेजिस्टेंस से प्राइस नीचे की तरफ गिर रहा है ना, प्राइस हमारा अगर रेजिस्टेंस के ऊपर है तो यही रेजिस्टेंस के लिए सपोर्ट बन जाएगा। अब यहाँ पर 915 के हाई को प्राइस ने ब्रेक नहीं किया और 915 के लो को ब्रेक कर रहा है ये, मतलब कि कहीं ना कहीं आपकी रेंज के ऊपर प्राइस हमारा सपोर्ट ले रहा है। और जैसे ही प्रीवियस रेंज के अंदर प्राइस हमारा गिरा ना, उसके अंदर मूवमेंट आ गई। ये ब्लाइंड लेवल्स हैं बिल्कुल, मतलब किसी तरह का कोई टेक्निक हमने इसके अंदर यूज नहीं की। इसी के जस्ट अपोजिट जब आप H D F C bank को देखोगे तो देखिए कितना बड़ा मूव दिखाया है इसने अप साइड की तरफ, जबकि दोनों सेम सेक्टर के हैं ना। उसी सेक्टर का H D F C bank up side का मूव दिखा रहा है और सेम सेक्टर का आईसीआईसीआई बैंक नीचे की तरफ गिर रहा है। ये जस्ट लेवल के ऊपर प्राइस किस तरह से रिएक्ट करता है ना, इसकी डेफिनेशन है ये। अगर एक सही लेवल पर आपको प्राइस दिख जाता है, वहाँ से आप एक्शन लो। हो सकता है इस केस में आपका स्टॉप लॉस चला जाए, आप यहाँ से बाई करो या कुछ भी कंडीशंस देख करके आप यहाँ से बाई करने की कोशिश करो और यहाँ से आपका स्टॉप लॉस चला जाए। लेकिन एक जो अचीवमेंट अपने लिए मिलता है कि प्राइस के अंदर के जो मूव्स हैं उनकी स्टार्टिंग यहीं से होनी है।
अगर हमें ये पता चल जाए कि प्राइस का आज का एक्सपेक्टेड हाई एरिया कौन सा बन सकता है या एक्सपेक्टेड लो पॉइंट कौन सा बन सकता है, तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स अपनी आसान हो जाती हैं। आपको ये देखना है, आप जस्ट क्या करो ना, लेवल आइडेंटिफाई कर लो। जैसे एशियन पेंट का एग्जांपल दिया हमने, आईसीआईसीआई बैंक का दिया, एक और ले लेते हैं यहाँ पर, एक सेकेंड, एक्सिस बैंक फाइव। अब ये देखिए, ये एक्सिस बैंक का चार्ट है। सिंपल, ये हमारा एक सपोर्ट का एरिया है, यहाँ पर सपोर्ट, अगेन प्राइस अपसाइड की तरफ, फिर से सपोर्ट, फिर से प्राइस अपसाइड की तरफ। अच्छा, लास्ट वीक क्या हुआ है लास्ट ट्रेडिंग सेशंस में कि प्राइस हमारा सीधे नीचे की तरफ, हमारे इस लेवल को इसने नीचे की तरफ डायरेक्ट ब्रेकआउट कर दिया। लोज तो मेरे ये वाले थे, मेरे सपोर्ट पॉइंट्स, और प्राइस ने गैप डाउन ओपनिंग दी और सीधे नीचे की तरफ गिर गया ये, यहाँ से नीचे ऐसे। 856 ये अपने पास एक पॉइंट बन रहा है, और ये पॉइंट हम आइडेंटिफाई कैसे कर सकते हैं, यहाँ से। नेकेड चार्ट रीडिंग होती है ये, इसमें किसी तरह की कोई टेक्निक यूज नहीं होती। हमें एक सपोर्ट मिल जाता है और यहीं से हम लोगों को सारा काम करना होता है। ये निकालना थोड़ा सा मुश्किल होगा, लेकिन बहुत कुछ डिपेंड कर जाता है इन्हीं लेवल्स के पास में। ओके, अब एक चीज़ और बताते हैं, लोज और अभी डिक्रीजिंग लोज क्या होते हैं। सिंपल वे में आप ये मान करके चलो कि प्राइजेस के कुछ तो सपोर्ट एरियाज हमने आपको बता दिए कि जैसे हम लोग प्लेस ऑफ एक्शन फाइंड करते हैं तो उसमें कुछ हॉरिजॉन्टल लाइंस हो जाती हैं या फिर एक सपोर्ट पॉइंट हो जाएगा। हॉरिजॉन्टल लाइंस के थ्रू हम लोग एरिया अपना मार्क कर लेते हैं, सिंगल एक लाइन के थ्रू, ये वाला। अब ये डिक्रीजिंग लोज क्या होते हैं, देखिए ये जो स्विंग बनते हैं ना, ये वाले पॉइंट, एक चीज तो ये हो गई और दूसरा हो जाता है मेरा ये स्विंग पॉइंट्स।
ये वाले पॉइंट्स। अगर हम लोग कुछ ऐसी टेक्निक्स यूज़ करें या कुछ हमारे पास ऐसे टूल्स हों जिसके थ्रू हम लोग स्विंग्स तक पहुँच पाएँ, एक्सपेक्टेड स्विंग्स, तो हम लोग क्या कर सकते हैं? प्राइस एक्शन में कैंडल्स और वॉल्यूम्स को देखते हुए कुछ स्ट्रक्चर्स हमको जो समझ में आते हैं हमारी पर्सनल ऑब्जर्वेशंस के अकॉर्डिंग, उसमें दो कैंडल बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर जाती हैं। इसके बारे में कुछ चीज़ें तो ऐसी होंगी जिसको कि हम फ़ोन कॉल के ऊपर डिस्कशन करेंगे आपसे आगे चल करके, मतलब छोटी-छोटी चीज़ें ऐसी होंगी जो हम रोक लेंगे अपने पास, उसे सिर्फ फ़ोन कॉल पर ही डिस्कस करेंगे, वो वीडियोस में आपको मिलेगा, उसका जिक्र ही हम नहीं करेंगे। जैसे आज जो चीज़ हम बताने जा रहे हैं ना, इसका ये मान के चलिए कि फोर्टी परसेंट ऐसा होगा कि जो हम फ़ोन कॉल पर डिस्कस करेंगे आपसे, सिक्सटी परसेंट अभी बता देंगे। देखिए इसमें होता क्या है, अभी जैसा हमने बताया कि ये स्विंग्स बड़ा इंपॉर्टेंट रोल प्ले कर जाते हैं। अगर हमें मालूम हो कि स्ट्रक्चर कुछ इस तरह के बन रहे हैं, ये और ये वाले, और वॉल्यूम्स में यहाँ पर क्या हो सकता है, ये कुछ वो पॉइंट्स हैं जो कि स्विंग्स लगा देते हैं कि प्राइस के एक्सपेक्टेड हाइज यही वाले बन सकते हैं, जो स्ट्रक्चर्स होंगे ना, इंटरनल स्ट्रक्चर्स और आउटर स्ट्रक्चर्स, वो यहाँ पर मार्केट फॉर्म कर सकती है। तो हम लोग एक्शन लेने के लिए रेडी रह सकते हैं। इसको देखिए, ये है आपका वॉल्यूम्स। वॉल्यूम्स किस तरह की होंगी? सिंपल वे में वॉल्यूम अपनी चलती चली जाएँगी, जैसे नॉर्मल होती, नॉर्मल अपनी वॉल्यूम होंगी डे टाइम फ्रेम में। टाइम फ्रेम लिख देते हैं, time frame one day, daily time frame होगा, वॉल्यूम्स, नॉर्मल वॉल्यूम्स। अब इसमें हमें फाइंड करनी है अपने काम की वॉल्यूम्स, ये नॉर्मल चलती रहेंगी। सेम कलर की डिक्रीजिंग लोज, ये वाले सेम कलर होना चाहिए, और अगर ब्लैकिश हम लोग देख रहे हैं बेरिश टू वन और टू, इस तरह की वॉल्यूम्स होती हैं। एक्सपेक्टेड हाई आपको देखने को मिल जाएगा और एक्सपेक्टेड लो देखने को मिल जाएगा जहाँ से हम लोग काम करते हैं। यहाँ पर जो प्राइस हो सकता है आपका डिक्रीजिंग में भी हो सकता है, प्राइस जो हो सकता है वो इंक्रीजिंग वे में भी हो सकता है। हम लोग यहाँ पर चार पॉइंट्स मार्क करते हैं, इन चारों में से इंपॉर्टेंट कौन सा है और वॉल्यूम्स को कैसे फिल्टर करते हैं, ये दो वो टॉपिक्स हैं जिसको कि हमने बताया सिक्सटी और फोर्टी परसेंट। अभी के लिए मान करके चलिए इन चारों लाइंस को आपको ड्रॉ करना और आगे चल करके हम इन चारों लाइंस को फिल्टर कर देंगे। इंपॉर्टेंट जो होगी वो हम बता देंगे आपको, और वॉल्यूम्स में भी जो स्ट्रक्चर आपके लिए इंपॉर्टेंट होगा वो बता देंगे। लेकिन अभी कुछ फिल्टर आउट नहीं करना है, जो जितनी सीधी सादी तरह से हम बता रहे हैं ना आपको वैसे ही बिल्कुल प्रैक्टिस कर लेनी है। होता है ना, अभी से अगर हम आपको फिल्टर करने के लिए दे दें कि ऐसे मत देखो, इसको मत देखो, इसको मत देखो, हो सकता है कि उतनी अच्छी तरह से प्रैक्टिस ना कर पाओ। थोड़ी थोड़ी प्रॉब्लम आप फेस करोगे इस स्ट्रक्चर की प्रैक्टिस में, आप थोड़ी थोड़ी प्रॉब्लम फेस करोगे तो आपको समझ प्रॉब्लम आ क्यों रही है, तो उसके क्वेश्चंस आपकी तरफ से आएंगे, वो ऑटोमेटिक वो क्वेश्चंस आपकी तरफ से आएंगे, तब हम बता देंगे कि ये प्रॉब्लम ऐसे सॉल्व हो जाएंगे। इसको बोलते हैं फिल्टर कर देना। लेकिन अभी से फिल्टर नहीं करेंगे, थोड़ा सा सर्वाइव करो, कोशिश करो, फाइंड आउट करो, प्रैक्टिस करो, प्रॉब्लम्स आएंगे उसको सॉल्व करने की कोशिश करो। जस्ट ये स्ट्रक्चर आपको फाइंड करना है चार्ट्स के ऊपर, कोई भी चार्ट हो। एक्सिस बैंक है, एसबीआई आ गया, सारे बैंकिंग सेक्टर के हैं। यहाँ पर आ, आ जाइए Day Time Frame पर, हम लोग देख ही नहीं रहे, लीजिए हटा दिया, प्राइस को हटा दिया, सिर्फ वॉल्यूम्स को ऑन करते हैं। वॉल्यूम्स में गिरते हुए क्रम के हमें वॉल्यूम्स चाहिए दो, जैसे कि यहाँ पर। अच्छा वो तीन हो जा रही हैं तो मत करिएगा, फिर वो Falling Rose के कॉन्सेप्ट्स आ जाते हैं। चार आ जाए, पाँच छः सात तो छोड़ दो उसको, हमें सिर्फ सिंपल वे में दो वॉल्यूम्स चाहिए। यहाँ पर अगर तीन हो जा रही है ना तो उसको छोड़ देंगे हम, यहाँ पर दो है ना तो हम इसको ले लेंगे। तेरह अक्टूबर, चौदह अक्टूबर, देखिए यहाँ पर प्राइस ने कुछ ना कुछ तो किया है। कहाँ गया ये लो हाई, क्या यही हमारा स्विंग नहीं बन रहा है? हमने प्राइस में कुछ कुछ नहीं देखा, कोई चीज नहीं देखनी है, सिर्फ वॉल्यूम ही हमें बहुत कुछ बता देगी। इस तरह की वॉल्यूम का स्ट्रक्चर फाइंड करो। ये स्ट्रक्चर आपको बहुत बड़ा मैजिक नहीं है इसके अंदर के वाह ये पता चल गया अब यहीं से हम लोग बाई सेल कर देंगे, ऐसा नहीं है। जस्ट होता क्या है ना कि ये स्ट्रक्चर आपको Day Time Frame पर स्विंग्स दे देता है, और Day Time Frame के स्विंग्स आपको मालूम है बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। ये डब्लू पैटर्न, ये बुलिश आपका डबल टॉप, ट्रिपल टॉप, ये सब तो बाद में पता चलता है, मार्केट चल जाती ना तब पता चलता है। ये जो चीज़ है ना आप रनिंग मार्केट में देखोगे, और रनिंग मार्केट में आप देखना है कि किस तरह से काम करता है, कैसे इसका यूज होता है। मेटेलिक यूज है, मतलब बहुत अच्छी तरह से इसका आप यूज कर ले जाओगे।
और अभी भी हम बोल रहे हैं फिल्टर हम नहीं करेंगे इसको, क्योंकि फिल्टर कर देने से ना चीज़ें बहुत कम हो जाएंगी आपके पास और आसान हो जाएगा काम करना, लेकिन वो अपना एम है ही नहीं आसान कर देना या बहुत शुरुआत से आपकी हेल्प करते रहना, ये अपना काम नहीं है। अभी के लिए जहां पर ये स्ट्रक्चर आपको दिखाई पड़ेगा आप वैसे मार्क करोगे। कल की जो अपनी क्लास होगी ना, कल की क्लास में हम और आगे की चीज़ आपको बताएंगे इसके अंदर कि कैसे क्या करना होगा, प्रॉपर एक यूज़ करने का जो उसका तरीका होगा वो क्या होगा। आज के लिए सिर्फ आप ये इतना ही समझ के चलो कि ये दो जो वॉल्यूम्स हमने आपको बताई डिक्रीजिंग लोज, आप इसको मार्क करोगे प्राइस के अंदर और देखो जहां भी आपको दिख रहे हैं ना आप वहीं उसको मार्क करो, जहां कहीं भी दिख रहे हैं। जैसे ये है, अब यहाँ पर देखिए क्या हुआ है, सारी मार्किंग्स हम डिलीट कर देते हैं। ये बहुत अच्छा कॉन्सेप्ट है, बहुत मजा आएगा आपको इस पर काम करते हुए। जैसे ये देखिए, ये लोज हमारे बन गए, आप देख लेना कि six one zero, six one zero जैसे एक ये हमने हाई मार्क कर लिया, ये लो मार्क कर लिया। बाकी आप चाहो तो इस कैंडल का हाई भी मार्क कर सकते हो। जैसे यहाँ ये एरिया, ये लेवल बन जाता है अपना पूरी तरह से। कैसे यूज में आएगा इसको, लोअर टाइम फ्रेम पर हम लोग कैसे रीड करेंगे। प्रवीण Day Time Frame पर ही देखना है ना, अभी हम लोग Day Time Frame पर ही देख रहे हैं इसको, लोअर टाइम फ्रेम पर गए भी नहीं है। लेवल अपने निकाल ली हमने हायर टाइम फ्रेम के। अब देखिए आपको जो बोलते हैं ना कि प्राइजेस के अंदर कुछ कंसोलिडेशन का एरिया बनता है अपना, कि प्राइस तो हमारा गिर रहा है ऐसे करके, है ना, वो लगातार गिर रहा है, लेकिन जो कंसोलिडेशन का एरिया बन रहा है, अगर हमें मालूम हो कि प्राइस कंसोलिडेट कहाँ पर कर सकता है या उसके कंसोलिडेट, कंसोलिडेट करने की चांसेस सबसे ज़्यादा कहाँ पर है, अगर हमें ये चीज़ मालूम है ना, तो आप देख लो प्राइस की रीडिंग में कितना आपको हेल्प मिल जाएगी। ये वाले जो पॉइंट्स हुए, अभी जितने भी चार लाइन्स हमने मार्क की है, इसके पास में देखिए कि प्राइस कैसे कंसोलिडेट करता है, देख रहे हैं। अब ये स्ट्रक्चर ये नहीं कि चारों लाइंस मार्केट चल चुकी है तब हम ड्रॉ कर रहे हैं, इसीलिए हम बोल रहे हैं ना जितनी भी आप प्रैक्टिस करोगे लाइव मार्केट में करोगे, लाइव मार्केट में किसी चीज़, किसी भी तरह की कोई प्रॉब्लम आएगी हमको सीधे आप Whatsapp पर मैसेज करोगे कि लाइव मार्केट में देख रहे हैं इस तरह की प्रॉब्लम आ रही है, लेवल ड्रॉ करने में प्रॉब्लम आ रही है। जितनी भी प्रैक्टिस है लाइव मार्केट में, हम लोग डेड चार्ट्स के ऊपर या बैक टेस्ट कुछ कर ही नहीं रहे। अगर बैक टेस्ट कर, बैक टेस्ट करना होता तो हमें नहीं लगता कि दस दिन से ज़्यादा का समय लगेगा सारी चीज़ें कवर करने में, और बैक टेस्ट में बहुत सारी चीज़ें आसान हो जाती हैं। मतलब हम आपको, हमें मालूम है ना कि चार्ट तो चल चुका है ऐसे ऐसे करके, ये, ये भी हो गया, ये भी हो गया, सब हो गया, ठीक है। एक काम करो, यहाँ से आपको हाई मार्क करना है ये वाला, और ये आपको लो मार्क करना है। देखिए इसने कितनी अच्छी एंट्री दी है, यहाँ पर मूव नहीं दिया क्योंकि मार्केट बंद हो गए। अब हम पच्चीस तरह की थ्योरी आपको बता देंगे। ये देखिए ये अपना सपोर्ट पॉइंट है, प्राइस गिरा तो देखो कितना अच्छा, अच्छी तरह से गिर गया। जो लोग करते हैं सिखाने के लिए, डेड चार्ट्स का यूज़ करेंगे, पीपीटी पर पढ़ाएंगे आपको, चार्ट चल चुका है अब वो समझा रहे हैं, बता रहे हैं। लेकिन इस चीज़ का फ़ायदा लॉन्ग टर्म्स में अगर हम लोग देखते हैं तो नहीं मिलता है। फिर आप बैक टेस्ट करोगे, वाह वाह मज़ा आ जाएगा आपको, आपको लगेगा कि कहीं सबको बस पचास हज़ार का लोन मिल जाए हम तो चुका देंगे उसको। आप पापा से, दोस्त से, फ्रेंड से उधार लेकर के ट्रेड करना स्टार्ट कर दोगे, मतलब इतना कॉन्फिडेंस आ जाएगा बैक टेस्ट के ऊपर। लेकिन जब लाइव मार्केट में जाओगे ना, पूरी जेब खाली हो जाती है। बहुत अच्छे अच्छे एग्जाम्पल हमें मालूम है इसके। तो इसीलिए ना तो बैक टेस्ट के ऊपर कभी भी बिलीव नहीं करना, जो भी करना रनिंग मार्केट में। और रनिंग मार्केट में जितने डाउट्स आएंगे, जो भी आपको कंफ्यूजन होगा वो हमसे आप क्लियर करोगे, देखना कितनी मजबूती के साथ आप बाहर निकलोगे। लेकिन मेहनत बहुत लगेगी, काफ़ी मेहनत लगेगी, किसी तरह का कोई मैजिक नहीं। और बहुत सारी मेहनत हम लोग करेंगे इसमें, एक एक कॉन्सेप्ट को समझने में थोड़ा सा टाइम देना होगा बस, है ना। जो भी चीज़ अभी हमने बताई है आपको, जो कॉन्सेप्ट अभी बताया है डे टाइम फ्रेम पर, उसका यूज़ करो। और लास्ट वीक में हमने जो चीज़ बताई थी, ये दो दो काम आपके पास है सिर्फ, इसके अलावा और कुछ नहीं है। एक एग्जाम्पल और लेते हैं, बैंक निफ्टी है। अच्छा, डेरिवेटिव्स में भी सेम चीज़ें काम करेंगी। जो लास्ट की अपनी क्लासेस होंगी ना, उसमें बताएंगे फिर हम आपको फ्यूचर्स और ऑप्शंस में किस तरह से हम लोग काम कर सकते हैं सेम कॉन्सेप्ट का यूज़ करके। अब जैसे पावर ग्रिड है, यहाँ पर आप वॉल्यूम्स देख लो, जैसे यहाँ पर देखिए ये स्ट्रक्चर अपना फॉर्म हो गया। दूसरा यहाँ पर वॉल्यूम्स देखिए, चारों मार्क करिएगा। आज के लिए इतना मान के चलिए कि आपको चारों मार्क करना है। जब फिल्टर कर देंगे तो काम बहुत आसान हो जाएगा। अभी के लिए चारों मार्क करो इस तरह से, ऐसे आगे आने वाले, मतलब अब तीन नवंबर, तीन नवंबर के बाद में आप ये मान के चलो हमने अपने लेवल ड्रॉ कर लिया है। अब ये एक दो तीन चार पाँच, ये जितने भी पॉइंट्स हैं ना, ये लेवल हमारे पास पहले से डिफाइंड है, प्री डिफाइंड लेवल है, हमें और कुछ नहीं करना है। जितना भी एक्शन लेना सारा का सारा इन लेवल्स के पास में ही होगा। बाइंग करो, सेलिंग करो, आपको स्टॉप लॉस आइडेंटिफाई करना है, सारे की सारी चीज़ें इस जगह से ही होंगी। हमारे पास लेवल्स निकल आए हैं, कब ये लेवल चेंज होते हैं, इन लेवल्स का बाइंग साइड में, सेलिंग साइड में काफ़ी आगे छोटी छोटी चीज़ें समझाएंगे ना, समझ में आ जाएगा बहुत आसानी से। ठीक है, आज के लिए सिर्फ इतना ही। प्रैक्टिस करिए इसके। छोटा सा कॉन्सेप्ट हमने बताया है कि चार्ट्स के ऊपर बहुत बार होगा कि ये मार्क तो हो जाएंगे लेकिन आपको दिखाई नहीं पड़ेंगे, समझ रहे हैं ना। उसको देखने की कोशिश करिए और लेवल मार्क करिए। लेवल मार्क करके कल तक हो सके तो हमें दस से पंद्रह चार्ट्स मार्क करके शेयर कर दीजिए, फिर चार्ट्स पर आप देख पा रहे हो। फिर कल हम इसको जो प्रॉपर वे में पूरे वीक जो हम लोग प्रैक्टिस करेंगे, कल के दिन हम इसको बताएंगे आपको।
जी हाँ नवीन, वॉल्यूम वाले कैंडल्स के हाई लो ही मार्क करने हैं ना? हाँ, वॉल्यूम वाली कैंडल्स को मार्क करना है। लीजिए, आप लोगों के माइक सब अनम्यूट है, कुछ अगर क्वेश्चन है, डाउट रहता है तो फटाक से क्लियर कीजिए उसको। सभी के माइक्स अनम्यूट है। सॉरी।
सर तबीयत कैसी है? अभी ठीक नहीं हुए पूरी तरह से आप?
हाँ नवीन, अभी तबीयत पूरी तरह से सही नहीं है।
तो रेस्ट ले लीजिए सर, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि पहले तबीयत जरूरी है।
जी
उसके बाद आप हमारे मतलब आप हमें पढ़ा पाओगे तो थोड़ा सा हमारे लिए इजी रहेगा, Doubts पूछना और सब चीजें।
thank you, thank you Naveen. हो जाएगा वो, तो उसमें थोड़ा सा बस टाइम लगेगा, वो सही हो जाएगा।
जी जी जी।
जी जी नवीन।
अ, सर अ, मेरा एक डाउट था, जैसे लास्ट जो हमारे एक सेशन हुआ था जिसमें आपने सपोर्ट के लिए जो एक हॉरिजॉन्टल लाइन आपने जो बताई थी, हॉरिजॉन्टल लाइन ड्रॉ करने के लिए, तो मैंने आपको कुछ पॉइंट्स वहां पे दिए थे कि उसमें कुछ एक जैसे एक हम ड्रॉ करते हैं चैनल टाइप में, Channel channel in the sense कि एक रेंज जिसको हम बोलते हैं कि रेंज के थ्रू मैंने डायल किया था, क्या वो मेथड सही है या एक जैसे आज आपने बताया एक सिंगल लाइन ही हमें डिनोट कर, नेक लाइन जिसको आप बोल रहे थे कि वही एक ड्रॉ कर देती है पा- अ, कि सेलिंग का एरिया कौन सा है, बाइंग का एरिया कौन सा है, और कहाँ तक हमें मतलब कौन से पॉइंट पे हमें उसमें एंट्री लेनी है, कौन से पे नहीं लेनी है, एक तरीके से वो बता देता है।
हाँ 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 हाँ। हम्म। okay. हम्म। हम्म। हम्म।
तो सिंगल लाइन लेना है या हमें चैनल लेना है एक तरीके
सिंगल लाइन लीजिए, जो हाईएस्ट हाई है या फिर जो लोवेस्ट लो है उसको ले लीजिए। बहुत बड़ा गैप नहीं, क्योंकि आपने जो मार्क करके दिया था ना उसमें चार चार लाइंस थी,
से? जी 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 मैं एक्चुअली मैं गैप जी
किसी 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 में छः छः लाइंस भी थी, है ना? वो बहुत लाइंस हो रही थी, आप खुद कंफ्यूज हो जाओगे। चलिए मार्क करके share कर देना तो ठीक है, लेकिन जब आप काम करने जाओगे तो ये लाइंस आप ही को उल्टा कंफ्यूज कर देंगे।
ठीक है सर।
हम्म, तो जिसमें भी लगे लाइंस ज़्यादा डिलीट कर दो, चार्ट ही हटा दो उसको। सिंपल चार्ट कोई हो जिसपे एक या दो लाइन से आप सेटिस्फाई हो जाओ, उसको मार्क करो बस।
ठीक है सर।
हम्म।
और ये आज की जो क्लास में है, जैसे आपने चार पॉइंट हमें दिए हैं आज, हाई लो हाई लो, और जो वॉल्यूम डिक्रीजिंग वे में है उसी को मार्क करना है, चाहे वो ब्लू में हो चाहे ब्लैक में हो।
हम्म। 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 हाँ। हाँ, बस सेम होना चाहिए, ऐसा नहीं कि एक ब्लू और एक ब्लैक हो।
Right sir.
हम्म,
Ji, thank you sir.
Okay okay.
Good evening sir. Sir Javed.
जी जावेद साहब बोलिए। जावेद जी
जी सर, कैसी है सर तबीयत?
बढ़िया, सही है, अच्छे हैं जावेद जी।
जी सर, जो लास्ट वीक मैंने मार्क करे थे सर, वो उसमें कुछ इम्प्रूवमेंट चाहिए है क्या, वो इसी तरह से ठीक है सर?
आपका सही था जावेद, जो आपने मार्क करके share किया था ना।
जी सर, एक सवाल ये था कि ये मैं मार्किंग पूरे वन वीक के लिए ये लेवल्स यूज कर सकता हूँ या फिर ये लेवल्स को चेंज कब करना, कैसा करना, वो ये मेरा डाउट था सर। क्या क्या डेली चेंज करना पड़ेगा ये लेवल्स को या ये एक वीक काम आएगा?
नहीं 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 नहीं, अ, लेवल चेंज कब करना है ये हम दो लाइंस में नहीं बोल सकते आपको,
जी सर।
बड़ा कॉन्सेप्ट है, मतलब क्लास लेंगे इसकी अलग से, मतलब क्लास लेने का मतलब ये है कि पूरे सेशन की ज़रूरत पड़ जाएगी हमें।
जी जी जी।
हाँ, अभी के लिए अभी इतना मार्क करिए, आने वाले टाइम में एक मतलब पूरा पूरा एक पूरा सेशन ही इसके ऊपर हम लेंगे।
तो अच्छा सर, ठीक है सर।
हम्म।
एक और ये था कि अब आपने अभी आज की क्लास में जो बताया कि जैसे कि दो ब्लैक वॉल्यूम कैंडल्स हमको लेना है, तो सर अगर एक थर्ड वॉल्यूम बन जाती है कि आ, ये थर्ड वाली पिछली वाली से छोटी होती है, तो क्या हम आ, आज की और प्रीवियस डे की कैंडल को कंसीडर कर सकते हैं सर?
हम्म, हम्म। नहीं,
अच्छा,
हम्म, सिर्फ दो।
तो वैसे वैसे टाइम छोड़ देना चाहिए। जैसे कि अभी अभी ये स्क्रीन पे देख रहा है, देखिए कि टेंथ एंड इलेवेंथ का अभी सर यहाँ पर अगर ट्वेल्थ के दिन डे इससे इलेवेंथ वाली से छोटी कैंडल बनती है तो हम इसको कंसिडर करें या नहीं, छोड़ दें इसको?
हाँ। हम्म। ये दो तो हम कंसिडर कर लेंगे, इसके बाद में अगर चौदह नवंबर को एक और कैंडल बन जाएगी तो इस पूरे ग्रुप को हम कैंसिल कर देंगे।
जी सर, ये पूरा कैंसिल। अच्छा,
हाँ, ये पूरा कैंसिल हो जाएगा। आपने जो रेंजेस हमें मार्क करके दिया ना, जैसे अडानी इंटरप्राइजेस, बाकी सभी चार्ट्स आप परफेक्ट आपने मार्क करके शेयर किए थे।
ओके सर, ठीक है।
अडानी का जो आपने चार्ट हमें शेयर किया था ना, वो सब सब बढ़िया चार्ट्स।
जी सर, thank जी सर। जी जी, शुक्रिया सर, सब आपकी हेल्प की वजह से।
हम्म,
आपका यूट्यूब चैनल मैं बहुत सा बहुत टाइम से देख रहा था सर, तो उसी से ये सीखा हूँ।
हम्म, हम्म,
तो फर्स्ट क्लास में शायद हो सका कि कुछ अच्छी तरह से मार्क कर सका।
हम्म, सही है, आपके जितने भी चार्ट्स आपने शेयर किए थे बहुत क्लियर कट क्लीन चार्ट है। आवरली, आवरली के बाद फिर आपने फाइव फाइव मिनट मार्क करके दिया था। एक आपका था क्या यू एफ एल एक्स करके कुछ था।
जी सर। जी सर। जी सर।
हाँ, तो वो भी बढ़िया चार्ट था, उसके ऊपर चार लाइंस आपने मार्क की थी, दो रेजिस्टेंस की और दो सपोर्ट की थी।
हाँ सर, जी जी।
परफेक्ट थी मार्किंग, बिल्कुल सही आपकी।
Thank you sir, thank you.
हम्म, हम्म, हम्म।
Ji sir, okay, thank you.
Okay Jai ji, okay.
Good evening sir.
Good evening, बोलिए।
सर जुनेद बात कर रहा हूँ।
जी मोहम्मद साहब।
सर अ, एक तो ये मेरा पहला लेक्चर है, मुझे वो थोड़ी सी कंफ्यूजन हो रही है, अ, शायद मैंने लास्ट लेक्चर नहीं लिया इस वजह से कंफ्यूज हो रहा हूँ।
जी। हम्म।
इसमें जो ये दो मार्किंग करनी है, अगर थर्ड कैंडल भी मेरे पास Falling Rose फॉर्म में आ जाए पर वो रेड की जगह ग्रीन हो, तो क्या वो लेवल हम मार्क कर लेंगे?
हम्म। हम्म। चलेगी, चलेगी, हाँ उसको मार्क करेंगे।
चले
जी हाँ।
चलें ठीक है। अच्छा सर, अ, पिछले लेक्चर में क्या था वो, मतलब अ, मैं रिकॉर्डिंग से अ, ले सकता हूँ उसकी?
अभी हमने जो बताया ना स्टार्ट करने से पहले,
जी जी।
ये।